हलो नमस्कार दोस्तों आपके अपने यूटूब चैनल हिंदी इंडियन टेक्नोलोजी में आपका स्वागत करता हूँ दोस्तों आज मैं आपको सैमसंग D13E की स्टार मड़न कैसे बनाते हैं आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा दोस्तों इस फोन की स्टार मड़न जो है वो वर्क नहीं कर रही है तो इसे हम कैसे रिपेर करेंगे आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा तो वीडियो को सलूश लाज तक बट इस्टार की जो है वो वर्क नहीं कर रही है अब देख सकते हैं दोस्तों यहां पर सारी की जो है वो काम कर रही है बट इस्टार की वर्क नहीं कर रही है तो चलिए सबसे पहले हम फोन को अपने आफ कर लेते हैं उसके बाद यहां से हम अपने फोन को ओपन कर लेते हैं तो चलिए दोस्तों यहां पर मैं आपको वीडियो थोड़ा कट करके दिखा देता हूं तो चलिए दोस्तों यहां पर लगबग मारा फोन जो है वो ओपन हो चुका है तो चलिए दोस्तो हम मैं आपको बता देता हूँ कि Star की जब वर्क नहीं करती है तो हम इसे कहां कहां से बना सकते हैं सबसे पहला उप्शन ओपशन है वो दोस्तो यहां पर यह जो i.c. लगी हुई है इसी तरह यहां भी एक IC जो है वो रिमूफ हो चुकी है तो यहां पर हम जमपर लगा कर भी काम कर सकते हैं या फिर दोनों पॉइंट को आपस में मिला दें तो चलिए दोस्तों यहां पर हम इन दोनों पॉइंट को आपस में मिला लेते हैं कि यहां पर आपको दोनों पॉइंट को आपस में मिला लेना है और दियान रखना दोस्तों कि जहां पर आप यह रांगा लगा रहे हों वहां पर दूसरी आइसी में टच नहीं होना चाहिए तो चलिए दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूं तो यह देखिए दोस्तों यहां पर यह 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 लगी हुई है और उसी बगल में बिल्कुल मैंने पॉइंट को दे दिया है इस तरह से आप अपने मॉबाइल में इस्टार की रिपेयर कर सकते हैं तो चलिए अब हम अपने फोन को चेक करके देखते हैं कि मारे फोन में इस्टार की वर्क कर रही है या फिर नहीं कर रही है इस सलूइशन से दोस्तों आपके इस्टार की और आइस की वर्क करने लगेगी अभी फिलाल यहां पर इस्टार की वर्क नहीं कर रही ह तो हम देखते हैं कि Star की work करने लगी है या फिर नहीं कर रही है तो यह देखी दोस्तों यहां पर kommer करने लगी है तो इस तरह से दोस्तों आप अपने phone में star की problem को solve कर सकते हैं तो आज़ा करता हैं दोस्तों कि आज के वीडियो आप सबी को पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें सेयर करें, कमेंट जरूर करें और प्लीज मेरे चैनल को भी सबस्क्राइब करें